हाँ तो प्रिय साथियों, आज हम जयशंकर प्रसाद के आपके पाठ्यक्रम में निर्धारित श्रद्धा सर्ग यानी कामायनी के श्रद्धा सर्ग पर विचार करेंगे। Right right sir, Shraddha, right right sir. नाम श्रद्धा है लेकिन श्रद्धायनी होना चाहिए था, लेकिन चूंकि मनु को काम की प्रेरणा देती है, काम होमवर्क नहीं, संभोग, सेक्स, काम की प्रेरणा देती है, इसलिए वो कामायनी है। अगर वो श्रद्धा की प्रेरणा देती तो श्रद्धायनी, लेकिन काम की प्रेरणा देती है इसलिए श्रद्धा को कामायनी कहा गया है। लिबिडो, काम की प्रेरणा जिससे मानव जाति का जन्म होता है। ब्रह्मा जी जल प्रलय कर देते हैं पृथ्वी पर, देव सभ्यता और दानव सभ्यता दोनों ही नष्ट हो जाती हैं, क्योंकि ये जरूरी था उस समय, क्योंकि देवता एक अलग विलास में भोगरत थे और दानव विनाश में रत थे। इस वजह से उन्हें एक नए प्रोडक्ट की जरूरत थी, तो इसलिए एक तो देव बचे मनु और एक दानवी बची कौन? श्रद्धा। एक देव है, एक देव को बचाया गया, किसको? मनु को, और एक दानवराज कन्या कौन है? श्रद्धा है। दानवराज कन्या कौन? श्रद्धा है। मनु हिमालय के उतंग शिखर पर बैठे आंसू बहाते हैं। हिमगिरी के उतंग शिखर पर बैठ शिला की शीतल छाहा, एक पुरुष भीगे नैनों से देख रहा था परलय परवाह, हिमालय के उतंग शिखर पर बैठकर, क्योंकि एक पानी की धारा ने उनको हिमालय में उनकी नाव को पहुंचा दिया था और वो ऊपर ही ऊपर वाले स्थान पर अचानक जब अपने आप को होश में पाया तो अचानक देखा कि वो हिमालय के ऊपर हैं और नीचे जल प्रलय है। तो पुरुष पहली बार रोया, देव रोया है मनु, इसीलिए मनुस्मृति, इसलिए मनुष्य, मनु की संतान मनुष्य। हिमगिरी के उतंग शिखर पर बैठ शिला की शीतल छाहा, एक पुरुष भीगे नैनों से देख रहा था परलय परवाह। वो एक पुरुष कौन था? वो मनु था। और चुपचाप बैठा था। अपने पूर्वजों का उन्होंने उसने तर्पण किया। किसने? मनु ने। हिमालय में जो कुछ अन्न मिला, पेड़ों से कुछ भी मिला, उससे उसने अपने पूर्वजों का तर्पण किया। उधर दूसरी तरफ से दानवराज कन्या ललित कला का ज्ञान सीखने हिमालय पर्वत में आई थी और अचानक प्रलय हो गया तो वो भी हिमालय पर रह गई। ढूंढते ढूंढते आशावान थी श्रद्धा, आशावान थी कौन? श्रद्धा। और अचानक उसने एक जगह देखा कि हिमालय पर्वत के ऊपर कहीं ना कहीं एक बलि का अन्न है। किसका अन्न है? बलि का अन्न।
किसका अन्न है? बलि का अनाज। तो उसके मन में उसकी आशा और भी ज्यादा बलवान हो गई, बलवती हो गई, आशा और भी ज्यादा बलवान हो गई कि जरूर कोई ना कोई जीवित है। अचानक कई दिनों के पश्चात हिमालय में घूमते घूमते ढूंढते ढूंढते एक जगह देखती है कि एक मनु नाम का देव बैठा है और गर्दन नीची किए हुए है। पास में गई कौन? श्रद्धा। बहुत सारी बातें कही श्रद्धा ने, लेकिन मनु ने अपना मुंह नहीं उठाया, गर्दन ही नहीं उठाई। किसने? मनु ने। बहुत सुंदर थी श्रद्धा, फिर भी श्रद्धा की तरफ देखा तक नहीं किसने? मनु ने। खूब समझाती है कौन? श्रद्धा, लेकिन वो देखता नहीं। श्रद्धा उसे कहती है कौन तुम? संसरती के जल निधि में फेंकी मणि एक के समान तुम कौन हो? लेकिन मनु देखता नहीं। जब श्रद्धा उन्हें काम की प्रेरणा देती है संभोग की, कि तुमसे और मुझसे फैलेगी बेल, तब गर्दन ऊंची करता है कौन? मनु। तो इसलिए इसका नाम कामायनी है। और जब दोनों ने संभोग किया तो बताओ देवता पैदा होगा या दानव? नहीं, बीच का प्रोडक्ट पैदा हुआ, दैट इज कॉल्ड मानव। ये बीच का प्रोडक्ट पैदा हुआ, दैट इज कॉल्ड मानव। और यही है प्रसाद की कामायनी, और यही है प्रसाद की क्या दोस्तों? कामायनी। श्रद्धा ढूंढते ढूंढते आई है किसको? मनु को। और चुपचाप बैठा है कौन? मनु। तो क्या कहती है कौन? श्रद्धा मनु से क्या कहती है, देखिएगा आगे। कौन तुम? ये कथन श्रद्धा का है, किसको संबोधित कर रही है? मनु को। कौन तुम संसरती जलनिधि, संस्कृति रूपी समुद्र, कौन तुम संसरती जलनिधि तीर से किनारे पर तरंगों से फेंकी मणि एक के समान तुम कौन हो? ओहो, गजब का बिंब बना है किसका? मनु का। कि कौन तुम? ऐसा लगता है संस्कृति रूपी समुद्र, जलनिधि समुद्र, ऐसा लगता है संस्कृति रूपी समुद्र के किनारे, संस्कृति समुद्र, संस्कृति रूपी समुद्र या संसर्ति रूपी समुद्र के किनारे तरंगों से फेंकी, लहरों के द्वारा तरंगों से फेंकी, लहरों से फेंकी हुई मणि तुम एक हो। अब लहरें फेंक रही हैं तो यह मानवीकरण है।
लहरें किसी चीज को क्या करें, फेंकी हुई मणि एक के समान, बताओ तुम कौन हो, बताओ तुम कौन हो। कौन कह रही है? श्रद्धा। तुम कौन हो, कौन तुम संसरती जलनिधि तीर तरंगों से फेंकी मणि एक, क्योंकि तुम समुद्र में एक बहुत बड़ी मणि थी तुम। ये मणि किसमें है? समुद्र में है। और मानो तरंगें आई समुद्र में और समुद्र ने इस मणि को बाहर फेंक दिया और पानी वापस चला गया और वो मणि वहीं रह गई। ऐसा बिंब बना रही है किसका? मनु का। और ऐसा बिंब है किसका? मनु का। क्योंकि मनु एक देव है। मनु क्या है? एक देव है, ठीक है। और ये कथन किसका है? ये पंक्ति किसने कही? श्रद्धा ने। कौन तुम संसरती जलनिधि तीर तरंगों से फेंकी मणि एक। और यहां पर छेकानुप्रास मानवीकरण, कौन तुम संसरती या रूपक, कौन तुम संसरती रूपी समुद्र से फेंकी हुई एक मणि के समान उसके किनारे पर विराजमान हो, तुम कौन हो। कर रहे निर्जन का, कर भी रहे हैं निर्जन का और चुपचाप, कोई व्यक्ति कर भी रहा है और चुपचाप भी है, ठीक है, बात को समझिए, कर रहा है और चुपचाप भी है। प्रभा की धारा स्वयं की आभा के द्वारा, स्वयं की आभा से, धारा से इस संसर्ति का तुम अभिषेक कर रहे हो। जब व्यक्ति चुपचाप भी है, निर्जन भी है और फिर भी कर रहा है, क्या? अपनी आभा की धारा से प्रकृति का अभिषेक करने वाले तुम कौन हो। तो यहां पर विरोधाभास अलंकार है। कैसे? कर भी रहा है और चुपचाप है। कर रहे निर्जन का चुपचाप, बहुत गजब का बिंब है। चारों तरफ सुनसान है, प्रलय हो चुका है, हिमालय पर विराजमान कौन? मनु। उसके शरीर की, उसके चेहरे की चमक, उसकी आभा ऐसी है कि मानो अपनी आभा से चारों ओर वो प्रकृति का अभिषेक कर रहे हों, अपना प्रकाश फैला रहे हों। मानो प्रकृति का क्या कर रहे हो? अभिषेक। न करके भी कर रहे हो क्या? अभिषेक, क्योंकि वो तो चुपचाप बैठे हैं और उनकी आभा और उनकी प्रभा से चारों ओर मानो प्रकृति का अभिषेक हो रहा हो, मानो प्रकृति प्रकाशित हो रही हो उनकी आभा से। किसकी आभा से? मनु की आभा से। ये कौन कह रही है? श्रद्धा कह रही है कौन तुम, और बड़ाई कर रही है किसकी? मनु की, कि कौन तुम। तो यहां पर विरोधाभास।
कामायनी को पढ़ने के लिए आपको थोड़ा थ्यावस रखना होगा, थ्यावस धैर्य। कामायनी को पढ़ने के लिए आपको एक बहुत ही ज्यादा धैर्य की जरूरत है। कर रहे निर्जन का चुपचाप प्रभा की धारा से, अपनी चमक से, अपने गंभीर व्यक्तित्व से मानो तुम प्रकृति का अभिषेक कर रहे हो, मानो अभिनंदन कर रहे हो आप किसका? प्रकृति का, और वो भी चुपचाप, वो भी चुपचाप। तो फिर से विरोधाभास अलंकार है। ओके ओके सर, आगे देखते हैं और क्या कहती है कौन? श्रद्धा। मधुर विश्रांत, ऐसा लगता आपने जीवन का रहस्य सुलझा लिया और फिर विश्रांत करने लग गए हो। विश्राम, मधुर विश्रांत, विश्रांत का मतलब विश्राम, लेकिन वो भी कैसा? मधुर, मधुर विश्रांत और एकांत, कितनी गजब की बातें होती हैं। मधुर विश्रांत और एकांत में, वो भी कहा? एकांत में जगत का सुलझा हुआ रहस्य। मधुर विश्रांत और एकांत, जगत का सुलझा हुआ रहस्य। तो यहाँ विरोधाभास है। मनु को देखकर ऐसा लगता है कि आप इस तरह से विश्राम कर रहे हैं जैसे जगत के रहस्य, सांसारिकता के रहस्य आपने सुलझा लिए हों। ऐसा लगता आपके विश्रांत की मुद्रा को देखकर, आपकी मधुर विश्रांत की मुद्रा को देखकर ऐसा लगता है कि मानो आपने जगत के रहस्य सुलझा लिए हों, लेकिन फिर भी रहस्य है, सुलझा भी लिया और फिर भी रहस्य है, तो विरोधाभास है। सुलझा भी लिया और फिर भी रहस्य है। इसका अर्थ ये हुआ कि जगत के सारे ही सांसारिकता के लफड़ों को, झगड़ों को, सांसारिकता को आपने सुलझा लिया और स्वयं एक रहस्य बन गए हो। सांसारिकता को सुलझाकर स्वयं एक रहस्य बन गए हो।
और तब मानो आप मधुर विश्रांत कर रहे हो। ऐसे बोलते हैं ना कुछ लोग कि खूंटी तान के सो रहा है कोई व्यक्ति, घोड़े बेच के सोना, निश्चिंत होके सोना, तो आप मधुर विश्राम कर रहे हो। ऐसा लगता है आपने जीवन और जगत के सारे रहस्य सुलझा कर लिए हैं और खुद एक रहस्य बन गए हो। तो ये विरोधाभास अलंकार है, क्योंकि सुलझाने के बाद रहस्य रहस्य रहता नहीं है। यहाँ पर उसने जगत के रहस्य सुलझा कर मानो खुद रहस्य के रूप में यहाँ विराजमान हो। कौन कह रही है? श्रद्धा कह रही है। किससे? मनु से। और मनु अभी तक कुछ नहीं बोल रहे, इतनी बड़ाई करने के बाद भी। जबकि आजकल के लड़के को लड़की दो सेकंड बोल जाए तो लड़का बस रुके नहीं, बातें बातें करेगा। मधुर विश्रांत और एकांत, जगत का सुलझा हुआ रहस्य, एक करुणामय सुंदर मौन, ओहो, एक करुणा से युक्त, दया से युक्त, दया से, करुणा से युक्त सुंदर मौन। ओहो, मौन भी कैसा है, दया। आपके चेहरे पर ऐसा झलकता है कि आप करुणावान हैं और दयावान हैं। आपका मौन भी सुंदर है। आपका मौन भी क्या है? सुंदर मौन। किसका? मनु का बिंब देखिए। और चंचल मन का आलस्य, फिर से विरोधाभास, फिर से विरोधाभास। चंचल मन का आलस्य, मन को चंचल बताया फिर भी आलस्य। आपका आंतरिक मन चंचल है, लेकिन इस समय आप आलस्य की मुद्रा में हैं। तो जो व्यक्ति चंचल होता है, जब वो आलस्य की मुद्रा में होता है तो और भी ज्यादा सुहाना और भी ज्यादा सुंदर लगता है। तेरा चुप रहना भी सुंदर लगता है। देखो, सुंदर मौन, एक करुणामय सुंदर मौन, बोल नहीं रहा ना कौन? मनु। एक करुणामय सुंदर मौन, करुणा से युक्त सुंदर मौन, और चंचल मन का आलस्य। और ये मुद्रा देखकर तो मैं तुम पर मोहित हो रही हूं। कौन कह रही है? श्रद्धा। तो प्यारे साथियों, हाँ सर, गजब का बिंब बनाया जा रहा है। किसके द्वारा? श्रद्धा के द्वारा। बिंब किसका बिंब? बिंब मनु का है। ये बिंब किसका है? मनु का। और कथन श्रद्धा का है। अभी तक भी कुछ नहीं बोले कौन? अभी तक भी कुछ नहीं बोले कौन? मनु। आप इस बिंब की कल्पना करें। मधुर विश्रांत और एकांत, और देखिए इसमें नाद सौंदर्य भी है। मधुर विश्रांत और एकांत, जगत का सुलझा हुआ रहस्य, एक करुणामय सुंदर मौन और चंचल मन का आलस्य। ऐसा लगता है कि आलस्य तो इस समय आपने धारण कर रखा, ओढ़ रखा है, आपका मन बेहद चंचल है, इसीलिए तो आपका मौन भी सुंदर है। मौन कैसा है? सुंदर मौन। मौन भी कैसा है? सुंदर है। आपका मौन भी सुंदर है, चुप रहना भी सुंदर है।
ठीक है, ठीक है सर। सुना ये है मनु ने, तो कह रही थी कौन? श्रद्धा। सुना ये है मनु ने, मनु ने, ओहो क्या सुना, श्रद्धा की आवाज इतनी प्यारी थी, कह नहीं सकते कि वो दानवराज की दुलारी थी। सुनाए मनु ने मधु गुंजार, रसीली बातें, रसीला गुंजार, गुंजार यानी बात, आवाज, किसकी? श्रद्धा की। सुना मनु ने ये मधु गुंजार, रसीला गुंजार, रस भरी बातें किसकी? रसीली, किसकी? श्रद्धा की। मधुकरी का सा, ओहो सुना मनु ने यह मधुकरी का सा, जब सानंद, ये गुंजार किसने सुना? मनु ने। मनु के कानों में जब ये आवाज गई, किसकी? श्रद्धा की। मधुकरी का सा, भरमरी का सा, भरमरी भंवरी, मादा भरमर, भरमरी का सा। तो यहां पर बेहतरीन उपमा का प्रयोग किया है किसने? प्रसाद ने, कि वो सुना मनु ने ये मधु गुंजार, मधुकरी का सा, भंवरी का सा। तो उपमा सा जब सानंद, आनंद के साथ किसने सुना? स प्लस से आनंद को जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? सानंद, आनंद सहित, आनंद सहित, अव्ययभावी समास, सानंद। सानंद का मतलब होता है आनंद सहित। सुना किसने? मनु ने। कि ये मुख नीचा कमल समान, सुना यह मनु ने मधुर गुंजार, मधुकरी कासा जब आनंद। किए मुख नीचा कमल समान, किए मुख नीचा कमल समान, उपमा अलंकार है। और आगे तो प्रसाद ने गजब ही ढा दिया। किया मुख नीचा किसके समान? कमल के समान। प्रथम कवि का जो सुंदर छंद, ओहो, प्रथम कवि का जो सुंदर छंद, ऐसा गुंजार सुना। मनु ने अपना मुख अब भी नीचे किया हुआ था। यहां रहस्य है, कामायनी का अध्ययन की बहुत समस्याएं हैं, डॉक्टर नागेंद्र ने लिखा है। यहां मुख नीचा किसने भी कर रखा था? मनु ने। और सुना मधुकरी का सा ये मधुर गुंजार, अभी देखा नहीं, अभी आवाज ही सुनी है। किया मुख नीचे कमल समान, प्रथम कवि का जो सुंदर छंद।
प्रथम कवि का जो सुंदर छंद। ऐसा लगा किसको? मनु को, कि प्रथम कवि ब्रह्मा का कोई सुंदर का ये पहला छंद हो। प्रथम कवि कौन थे? ब्रह्मा जी का जो यानी जैसे पहला छंद हो, पहला सुंदर छंद हो, प्रथम कवि का जो कोई सुंदर छंद। तो यहाँ दो बातें हैं। श्रद्धा की आवाज ऐसी थी, श्रद्धा का गुंजार ऐसा था जैसे प्रथम कवि ब्रह्मा का कोई पहला सुंदर छंद हो। प्रथम कवि ब्रह्मा है, वाल्मीकि नहीं है। वो हिंदी का आदि कवि है, संस्कृत का आदि कवि है, प्रथम कवि ब्रह्मा है। तो जब ये प्रलय की घटना घटी, मनु और श्रद्धा थे तब वाल्मीकि थोड़ी थे। कई ऐसे बावड़े लोग हैं जो क्या पढ़ा देते हैं, वाल्मीकि। जब ये घटना घटी, मनु और श्रद्धा थे, तब ब्रह्मा जी थे, राइट। प्रथम कवि यहाँ पर ऋग्वेद में प्रथम कवि ब्रह्मा जी, ऋग्वेद में वाल्मीकि का उल्लेख कहाँ से आएगा? वाल्मीकि कल हुए चार हजार साल पहले। वो उस समय प्रलय की घटना, प्रथम कवि ब्रह्मा का मानो कोई सुंदर छंद हो। इसलिए अगर कुछ लोगों ने इसको वाल्मीकि पढ़ा है तो ये सौ परसेंट गलत है। प्रथम कवि का जो सुंदर छंद, प्रथम कवि कौन? ब्रह्मा जी। कभी सोचा ही नहीं था मनु ने और श्रद्धा ने कि आगे चलकर कोई वाल्मीकि होगा। वाल्मीकि संस्कृत का आदि कवि है जो चार हजार साल पहले हुआ। ये प्रलय की घटना के समय ऐसा लगा किसको? मनु को ऐसा लगा। तो मनु को किसका प्रथम छंद लगाओ? ब्रह्मा जी का। कि ये मुख नीचा कमल समान प्रथम कवि का जो सुंदर छंद। अच्छा, यहाँ दो बातें हैं। एक तो श्रद्धा की आवाज ऐसी लगी उस किसको? मनु को, कि जो प्रथम कवि ब्रह्मा का कोई सुंदर छंद गा रहा हो या छंद ही हो। और श्रद्धा को भी ऐसा लगा कि किए मुख नीचा कमल समान, जैसे प्रथम कवि का कोई छंद यहाँ बैठा हुआ हो, सुंदर छंद। तो ये कामायनी के अध्ययन की समस्याएं हैं। इसलिए डॉक्टर नगेंद्र ने 35 साल कामायनी पढ़ाने के बाद ये कहा कि कामायनी के अध्ययन की समस्याएं एक किताब तक लिखी है। किसने? नगेंद्र ने। इस बात पर तो ऐसी सुंदर आवाज सुनी किसने? मनु ने। तो एक झटका सा लगा किसको? मनु को। झटका लगना ही था ये तो, कोई 10 लाख वोल्टेज का करंट है, इतनी सुंदर कौन? श्रद्धा, और इतनी सुंदर आवाज, लंबी काया, छरहरा बदन, उन्मुक्त काया, जैसे कोई ज्वालामुखी धधक रही हो। ओहो, एक झटका सा लगा। लेकिन झटका लगना ऐसा बुराई का प्रतीक होता है कि उसको झटका, किसी भी बात का झटका लगा, लेकिन यह विरोधाभास है। ये झटका तो है लेकिन हर्ष वाला झटका है, इसलिए विरोधाभास। सहर्ष, एक झटका सा लगा हर्ष का, हर्ष सहित, सहर्ष, हर्ष युक्त।
हर्ष सहित या हर्ष युक्त झटका लगा किसको? मनु को। तो विरोधाभास अलंकार है। झटके से आपको किसी बुरी चीज का बोध होता है, लेकिन यहाँ हर्ष है। एक झटका सा लगा वो भी सहर्ष, अविभावी समास। एक झटका सा लगा सहर्ष किसको? मनु को। जब सुना मनु ने ये मधुर गुंजार मधुकरी का सा जब सानंद किए मुख नीचा कमल समान प्रथम कवि का जो सुंदर छंद। एक झटका सा लगा सहर्ष किसको? मनु को। निरखने लगे किसको? अब अपनी गर्दन ऊंची कर रहे हैं। कौन? मनु। निरखने लगे, देखने लगे, लुटे से, ओहो गजब ढा दिया। ऐसी आवाज लुटे से देखने लगे, लुटे से यानी चारों तरफ जैसे उनका कुछ बहुत कुछ लूट लिया गया। <clears throat> क्योंकि ऐसी आवाज थी किसकी? श्रद्धा की। ऐसे लुटे से देखने लगे, किसकी तरफ? श्रद्धा के। निरखने लगे लुटे से, क्यों? कि कौन गा रहा ये सुंदर संगीत। कौन गा रहा था ये सुंदर संगीत? श्रद्धा ही गा रही थी। सर श्रद्धा ही गा रही थी। हाँ, कौन संसरती, कौन तुम संसरती जल निधि तीर से फेंकी मणि एक। तो ये गीत कौन गा रही थी? किसको संबोधित करते हुए? मनु को। तब सुना किसने? मनु ने। कौन गा रहा ये सुंदर संगीत? झटका सा लगा किसको? मनु को। कि कौन गा रहा ये सुंदर संगीत। कतुह कौतूहल रह न सका फिर मौन। और जो नीची गर्दन किए हुए थे कौन? मनु। उनका जो कौतूहल है, उनका जो आश्चर्य है, वो मौन नहीं रहा और अपने कमल रूपी मुख को उसने इधर उधर करना शुरू किया। कौतूहल रह न सका फिर मौन, कौतूहल यानी आश्चर्य, फिर रह न सका मौन। <clears throat> अब मनु के मन में एक आश्चर्य जगा, नहीं तो पहले अपनी गर्दन ही ऊंची नहीं कर रहा था और उसने चारों तरफ देखा, उसका आश्चर्य मौन नहीं रह सका। मनुष्य मौन रहता है, पशु मौन रहता है, आश्चर्य मौन रहना मानवीकरण, गजब का मानवीकरण। आश्चर्य रह न सका फिर मौन। और ये प्यारे साथियों गजब का क्या है? मानवीकरण है। ठीक है, गजब का क्या है दोस्तों? ये मानवीकरण है। ऑल्सो राइट, राइट सर। आगे बढ़ते हैं। शुरू में क्लास में स्टार्ट करने में किसी भी टॉपिक पर काफी बातें हमें करनी होती हैं। ओके, आगे बढ़ रहे हैं। और देखा वह किसने? मनु ने। और देखा वह सुंदर दृश्य। कौन सा सुंदर दृश्य? एक बहुत ही सुंदर लड़की सामने खड़ी है। कौन थी वो? श्रद्धा। और देखा वह सुंदर दृश्य, नैन का इंद्रजाल, आंखों के सामने एक इंद्रजाल सा छा गया, मतलब भ्रम सा छा गया कि इतनी सुंदर लड़की हो सकती है क्या। भ्रम, इंद्रजाल छा गया, उसकी आंखों के सामने एक जादू सा छा गया। किसकी आंखों के सामने? मनु की। और देखा वह सुंदर दृश्य, वह सुंदर दृश्य किसने देखा? मनु ने, यानी किसको देखा? श्रद्धा को। <clears throat> और देखा वह सुंदर दृश्य नयन का इंद्रजाल यानी जादू के समान, अभिराम यानी सुंदर। वो सुंदर दृश्य, वो अभिराम दृश्य जब किसने देखा? मनु ने, तो उसकी आंखों के सामने इंद्रजाल सा छा गया, जादू सा छा गया। और प्रसाद की कहानी संग्रह भी है इंद्रजाल, प्रसाद का कहानी संग्रह भी है दोस्तों, कौन सा? इंद्रजाल। अब उसको देख, देख रहा है किसको? श्रद्धा को। कुसुम वैभव में वो लता समान, कुसुम वैभव जैसे किसी लता में जवानी आ रही हो, किसी लता में जवानी आ रही हो और अपने कुसुम यानी फूलों के वैभव से वो लदी हुई हो, ऐसा शरीर है किसका? श्रद्धा का। कि कुसुम वैभव, फूलों का जब फूल जब अपने वैभव काल में होते हैं, लता जब अपनी पूर्ण जवानी पर होती है, तो कुसुम वैभव में वो लता के समान थी। तो कुसुम वैभव में वो लता समान दिखाई दे रही किसको? मनु को। कौन? श्रद्धा। कुसुम यानी फूल, फूलों के वैभव के समान, फूलों के वैभव या फूलों के वैभव में, कुसुम वैभव में लता के समान। जब कुसुमों का वैभव होता है, फूल अपनी चरम सीमा पर खिले हुए होते हैं और लता भी अपनी पूर्ण जवानी पर होती है, तब जो कुसुमों का वैभव, कुसुमों का सौंदर्य, कुसुमों, फूलों का यश जैसा अपनी चरम सीमा पर होता है, वैसा ही शरीर था किसका? श्रद्धा का। कुसुम वैभव में लता समान वो दृश्य देखता है कौन? मनु। किसको देख रहा है इस समय? श्रद्धा को। और ऐसा लगता है, और ऐसा लगता है उसके चेहरे को देखकर कि जैसे चंद्रिका के चारों तरफ लिपटा हो घनश्याम। ओहो, जैसे चंद्रिका से लिपटा हो घनश्याम, समझिएगा घनश्याम यानी बादल। और उसकी जो बाल हैं किसके? श्रद्धा के, वो उसके चेहरे पर ऐसे आ रहे हैं और मुख चंद्रमा जैसा है।
चांदनी जैसा है। तो उसके मुख को देखकर, उसके बालों को देखकर, उसके चेहरे को देखकर ऐसा लगा <clears throat> कि जैसे चंद्रिका से लिपटा हो घनश्याम। बाल ऐसे आ गए ना, घनश्याम यानी बाल ऐसे आ गए और उसका केवल मुंह मुंह दिखाई दे रहा है, जैसे चंद्रिका से लिपटा हो घनश्याम। तो समझिए चंद्रिका से घनश्याम का लिपटना मानवीकरण अलंकार है, निर्जीव में सजीव का आरोपकरण कि चंद्रिका से लिपटा हो कौन? घनश्याम। जबरदस्त मानवीकरण है प्रिय साथियों। जबरदस्त क्या है? मानवीकरण है। जैसे चंद्रिका से लिपट रहा हो घनश्याम, जैसे एक पति अपनी पत्नी से लिपट रहा हो, जैसे कोई लड़का किसी लड़की से लिपट रहा हो, उसी प्रकार जैसे चांदनी से बादल लिपट रहा हो, चंद्रिका से घनश्याम लिपट रहा हो, चांदनी से, चांदनी से घनश्याम यानी काला बादल लिपट रहा हो, ऐसा था उसका सुंदर चेहरा। तो अब मुंह का वर्णन है। कुसुम वैभव में लता के समान उसका शरीर, और जैसे चंद्रिका से लिपटा हो घनश्याम। अब जबरदस्त बिंब है श्रद्धा का। इतनी सुंदर थी कौन, इतनी सुंदर थी कौन? श्रद्धा। तो ये बिंब है, ये किसका है? श्रद्धा का। अभी आपके सामने बिंब था। ठीक है, ठीक है सर। हृदय की अनुकृति किसकी? श्रद्धा की। हृदय की जो अनुकृति है, बनावट, बाह्य और उदार, वक्ष स्थल बहुत सुंदर है, छाती बहुत सुंदर है, किसकी? श्रद्धा की। बाह्य बिल्कुल बाहर निकली हुई, पेट सिंगनी जैसा, शेर जैसा पेट बिल्कुल पतला, और छाती उदार। उरोज बिल्कुल अपने यौवन पर हैं, उरोज बिल्कुल उदार हैं, अपनी पूर्ण अवस्था में हैं। मुझे याद आ रही है निराला की, तोड़ दिए कंचुकी के बंद सारे उरोजों के उभारने। ऐसी स्थिति हृदय की अनुकृति यानी वक्ष का वर्णन है। वक्ष स्थल किसका? श्रद्धा का, की जो बनावट है वो बाहर आ रही है, बाह्य उसके उरोजों का सौंदर्य, हालांकि कपड़े पहन रखें। उदार, उदार का मतलब बिल्कुल चरम अवस्था पर है उसके उरोज, स्तन, उरोज, स्तन, बाह्य और उदार। और इसके आगे सुनिएगा, एक लंबी काया, ओहो, और बहुत लंबी है कान श्रद्धा, और उसके हृदय की अनुकृति बहुत उदार है, उसका वक्ष स्थल बिल्कुल भरा हुआ है, और लंबी काया बहुत लंबी है कान, श्रद्धा छरहरा बदन है, उन्मुक्त है और उसकी चाल बिल्कुल स्वच्छंद है, उसके क्रिया व्यापार सब स्वच्छंद रूप में चली रही, चल रही है, निडर होकर चल रही है वो, है ना, किसी की उसे परवाह नहीं है। ये किसके बारे में है? लंबी तो काया है, बहुत सुंदर लड़की है, कौन? श्रद्धा, उन्मुक्त है और स्वच्छंद रूप से उसके शरीर के अंग विचरण कर रहे हैं, स्वच्छंद रूप से वो विचरण करने वाली है। कौन? श्रद्धा। ओहो, कितनी गजब का बिंब, किसका? श्रद्धा का। इससे बड़ा चाक्षुष बिंब आपने कहीं नहीं देखा होगा, आगे भी आएगा चाक्षुष बिंब, ऐसा बिंब आपने कहीं नहीं देखा होगा। और सुनो, अभी तो सुनो आगे। मधु पवन, रसीला पवन, सुगंधित हवा, रसीला पवन, किरीडित ज्यों, ओहो, रसीला पवन ज्यों क्रीड़ा कर रहा हो, खेल रहा हो, क्रीड़ा कर रहा हो, तो मानवीकरण, पहले ही बता दूं अलंकार मानवीकरण है। मधु पवन क्या कर रहा हो? जैसे क्रीड़ा कर रहा हो, किससे? तो आगे देखते हैं। अलंकार कौन सा हो गया? मानवीकरण। मधु पवन क्रीडित ज्यों, ऐसा लगता है कि रसीला पवन, कौन सा? रसीला पवन क्रीड़ा कर रहा हो, ज्यों शिशु साल, जैसे साल वृक्ष के पेड़ से, और हवा, हवा नहीं पवन कहे यहाँ, मधु पवन साल वृक्ष से क्रीड़ा कर रहा हो, और साल का जो छोटा वृक्ष है, शिशु वृक्ष है, शिशु छोटा बड़ा नहीं, शिशु साल सा, यहाँ फिर से मानवीकरण है, साल वृक्ष के छोटे पेड़ को उसने शिशु कहा है। <clears throat> शिशु साल, साल वृक्ष ऐसे हिलता है, हिचको ऐसे खाता है, बल खाता है, जब हवा उसके साथ चलती है, पवन उसके साथ थोड़ा झकझोर करता है, उसके साथ खेलता है। <clears throat> तो जैसे साल का छोटा वृक्ष, शिशु वृक्ष, छोटा वृक्ष ऐसे हिलता है, ऐसे ही उसकी काया बल खाती हुई चल रही थी। किसकी? श्रद्धा की वो बल खाती हुई काया थी। पढ़िएगा, मधुपवन क्रीडित मानवीकरण, ज्यों जैसे शिशु साल, जैसे साल वृक्ष के छोटे पेड़ के साथ मधुर पवन क्रीड़ा कर रहा हो, तो यहां भी मानवीकरण, राइट। ऐसा शरीर, ऐसी चाल थी किसकी? श्रद्धा की, वो बल खाती हुई चल रही थी। और देखो, सुशोभित हो सौरभ संयुक्त, इसके बावजूद आप यही नहीं रुके। प्रसाद क्या कहते हैं?
हवा जो थी वो सुशोभ, सुशोभित तो ऐसे श्रद्धा हो रही है, इस तरह की शोभायमान कौन? श्रद्धा। लेकिन सुशोभित हो रहा है कौन? मधु पवन, सौरभ यानी सुगंध से युक्त होकर। सुशोभित हो सौरभ संयुक्त, मानो <clears throat> मधु पवन सुगंध से सुशो, सुगंध से संयुक्त होकर, सुरभि से संयुक्त होकर और शिशुसाल से क्रीड़ा कर रहा हो, ऐसा शरीर था किसका? श्रद्धा का। कि मानो कौन? मधुर पवन सुशोभित होकर, किससे? सौरभ से। सौरभ यानी सुगंध, सुरभि में ऐ परते लगा। मानो सुरभि से युक्त होकर, सौरभ से संयुक्त होकर, सौरभ से संयुक्त होकर सुशोभित हो रहा हो कौन? मधु पवन। और फिर क्रीड़ा कर रहा हो किससे? मानो शिशु साल से। ऐसा था शरीर किसका? श्रद्धा का। और फिर जब हिलता है शिशु साल, उस तरह से उन्मुक्त काया वाली चल रही थी कौन? श्रद्धा। तो इस श्रद्धा का बिंब है, फिर से पढ़िएगा। <clears throat> बिंब आपके बनी गया होगा, बहुत ही सुंदर लड़की जैसी कभी आपने नहीं देखी, नहीं सोची। हृदय की अनुकृति बाह्य उदार, एक लंबी काया उन्मुक्त, मधु पवन क्रीड़ित ज्यों शिशुसाल, सुशोभित हो सौरभ से संयुक्त होकर मान लो क्रीड़ा कर रहा हो, मानो एक नायक सेंट वेंट लगाकर अपनी नायिका से क्रीड़ा कर रहा हो, ऐसे मधु पवन शिशुसाल से क्रीड़ा करता है, सुगंध से संयुक्त होकर, ऐसी ही लग रही है कान श्रद्धा, ऐसा ही उसका शरीर लग रहा है। किसको? मनु को। पहले तो श्रद्धा मनु को संबोधित करती है कि वो कैसे लग रहे हैं, अब मनु देख रहा है किसको? श्रद्धा को, और मनु को ऐसा लग रहा है, मनु को ऐसा लग रहा है। क्योंकि एक मिनट पीछे जाएं, कब से लगने लगा है ऐसा? तब से लगने लगा है। सुना मनु ने यह मधुर गुंजार मधुकरी का सा। सुना मनु ने ये मधुर गुंजार मधुकरी का सा, किसका? मधुर गुंजार श्रद्धा का। प्रिय साथियों, कामायनी का जो रचनाकाल 1935 है, <clears throat> सैंतीस में प्रसाद इस दुनिया से चले गए थे।
<coughs> आगे बढ़ते हैं। ये तो मैंने आपको दिखाया है कि सुना मनु ने ये मधुर गुंजार मधुकरी का सा जब सानंद कि ये मुख नीचा कमल समान प्रथम कवि का जो सुंदर छंद। एक झटका सा लगा सहर्ष निरखने लगे लुटे से कौन गा रहा ये सुंदर संगीत, कतूहल कुतूहल रह न सका फिर मौन। और देखा वह सुंदर दृश्य नयन का इंद्रजाल अभिराम कुसुम वैभव में लता समान चंद्रिका से लिपटा हो घनश्याम। हृदय की अनुकृति बाह्य उदार एक लंबी काया उन्मुक्त मधु पवन क्रीडित जो सुशाल सुशोभित हो सौरभ संयुक्त। अब ये पूरी तरह से बिंब आपके सामने बन चुका है किसका? श्रद्धा का और मनु का भी। ये कामाध्यात्म की रचना है। कौन सी? कामायनी। ये छायावाद की रचना इसे नहीं कह सकते, इसे छायावाद की प्रौढ़तम रचना कहते हैं। यानी ये काम और अध्यात्म की रचना है, काम आध्यात्म का गहरा संयोग है। आध्यात्मिक व्यक्ति वही हो सकता है जिसमें सेक्स भावना प्रज्वलित हो, वही व्यक्ति आध्यात्मिक हो सकता है। महान व्यक्ति होने की पहली शर्त है कि वो पहले महाप्रेमी हो। महान होने की पहली शर्त है कि वो व्यक्ति पहले महाप्रेमी हो। इसलिए महाप्रेम की अवधारणा जो है, महाप्रेम की अवधारणा जो है वो पहले महाप्रेमी हो, यानी काम भावना ज्यादा हो। और फिर काम भावना जब अपने स्तर से ऊंची उठती है तो आध्यात्म की ओर चली जाती है। किसकी तरफ? आध्यात्म की ओर चली जाती है। तो ये काम आध्यात्म की रचना है, कामाध्यात्म की रचना है। कौन? कामायनी छायावाद की नहीं, वास्तव में तो कामाध्यात्म की रचना है। कामायनी एक कैसी रचना है? काम आध्यात्म की रचना है। काम यानी संभोग, फिर आध्यात्मिक होना, मोक्ष की तरफ जाना, इसीलिए तो इसका नाम कामायनी है। इसीलिए तो इसका नाम क्या है? कामायनी है, क्योंकि ये काम आध्यात्म की रचना है। और 1935 इसका रचना काल है और सैंतीस में प्रसाद इस दुनिया से चले गए थे। अठारह सौ नवासी में जन्म हुआ जयशंकर प्रसाद का और उन्नीस सौ सैंतीस में चले गए। कौन? जयशंकर प्रसाद। इसलिए कामायनी एक रूपक है, एक एलेगरी है। रूपक का अर्थ आप नहीं समझेंगे। कामायनी अपने आप में एक रूपक है, एलेगरी है, रूप है काम का, अध्यात्म का। और ये ऋग्वेद का लिया हुआ कथानक है। कामायनी ऋग्वेद के आख्यान पर आधारित है। कामायनी का प्रसंग कहाँ से ग्रहण किया है? ऋग्वेद से। और दिनकर ने जो उर्वशी का प्रसंग लिया है वो भी ऋग्वेद से है, इसलिए एक पुराख्यान है। कामायनी एक पुराख्यान है। कामायनी प्रिय साथियों एक क्या है? पुराख्यान है। ये ऋग्वेद से लिया गया कथानक है, ऋग्वेद का प्रसंग इसमें उठाया गया है। ठीक है, ठीक है सर। अब इससे आगे वाली क्लास में हम इससे आगे पढ़ेंगे। हमने नियर अबाउट यहाँ तक हमने पढ़ लिया है, सुशोभित हो सौरभ संयुक्त। और एक अलग प्रकार का हम अनुप्रास कह सकते हैं, हालांकि बीच में योजक चिन्ह आ गया स स और स, फिर भी एक अलग प्रकार का नाद सौंदर्य है। तो कामायनी में हर जगह आपको क्या देखने को मिलेगा दोस्तों? नाद सौंदर्य। बिंबात्मकता इसकी विलक्षण विशेषता है, जो कि छायावाद की विलक्षण विशेषता। बिंबात, बिंब नहीं, बिंबात्मकता, गजब के बिंब हैं। किसमें? कामायनी में। बिंबवाद है, पूरी तरह से बिंबात्मकता झलकती है। किसमें झलकती है? कामायनी में। ठीक है दोस्तों, ठीक है सर। तो आज इतना क्लास करते हैं, फिर अभी नेक्स्ट क्लास में, आगे वाली क्लास में इस पर बातचीत करेंगे। ठीक है, ठीक है सर।